अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुना भाइयों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो भाइयों, आज शिहाब भाई की अपडेट हम आपको बताने वाले हैं, आप बने रहें आगे तक व्लॉग में। इंशाल्लाह हम शिहाब भाई की सच्ची और अच्छी जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। तो ये देख सकते हैं हम आए पड़े हैं यहाँ पे खेतों में। ये देख सकते हैं यहाँ पे पूरा जंगल हरा भरा हो गया है माशाल्लाह। बहुत ही अच्छी लोकेशन यहाँ पे देखने को मिली। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक ये जो सामने आपको ग्रिल सी नज़र आ रही है, दिल्ली टू मुंबई रोड यहाँ से करीब में से जा रहा है माशाल्लाह। ये मेवात से गुज़र कर इधर राजस्थान की तरफ अलवर साइड, यहाँ हरियाणा से आ रहा है दिल्ली, दिल्ली टू मुंबई जो रोड है नेशनल हाईवे अभी जो बन उस पर तैयारी अभी वो चालू नहीं हुआ है, तो उसकी भी पूरी वीडियो हम आपको बताएंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर हमारी इस वीडियो को आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें और कमेंट करें और वीडियो को आगे तक शेयर ज़रूर करें। इंशाल्लाह हम आपको इसी तरह के व्लॉग लाते रहेंगे और शिहाब भाई की अपडेट हम आपको बताते रहेंगे। तो भाइयों, शिहाब भाई के बारे में हम आप बात करते हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि शिहाब भाई की आईडी पर कम से कम पंद्रह पंद्रह दिन से कोई वीडियो अपलोड नहीं हुई है। और कल शिहाब भाई की आईडी पर फेसबुक ऑफिशियल आईडी पर उसकी पर एक वीडियो अपलोड की है। तो हमें तो ये हमें तो वीडियो पता नहीं भाई कहाँ की वीडियो है, कब की वीडियो है। तो बहरहाल हमें लग रही है वो भाई अभी अपने हिंदुस्तान की वीडियो है जो जहाँ पे हमारे शिहाब भाई हैं। तो हमें लगता है कि शिहाब भाई फ़िलहाल अमृतसर ज़िला में ही रुके हुए हैं। बाकी वो फ़िलहाल हम वो जो जहाँ पे पहले रुके थे वो आफिया किड्स स्कूल जुनैद भाई के पास में, वहाँ शिहाब भाई मेरे ख़्याल से नहीं हैं, क्योंकि जितना हमें पता है उतना ही हम आपको बता सकते हैं। ये नहीं कि भाई सोशल मीडिया पे काफ़ी लोग चंद पैसों के लिए पता नहीं क्या क्या बोल देते हैं। तो भाइयों, आपको मैं इतना बता सकता हूँ कि शिहाब भाई की जो अपडेट है वो फ़िलहाल जहाँ तक भी है वो अभी पाकिस्तान बॉर्डर, जो इंडिया पाकिस्तान वाघा बॉर्डर है, अमृतसर ज़िला, वहीं वो वहीं की वो लोकेशन है शायद, हमें तो ऐसा लगता है। बाकी इंशाल्लाह जैसे भी हमें ख़बर मिलेगी, जैसे भी अपडेट शिहाब भाई की तरफ से आएगा तो हम आपको जल्द से जल्द इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करेंगे। आप बने रहें हमारे Aakib Vlogs यूट्यूब चैनल पर, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह हम आपको लाते रहेंगे इसी तरह के व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।